हेलो फ्रेंड्स वल्कम टो स्टेडी नियूज इंडियन रेलवे कस्मीर में देश का पहला केबल रेल ब्रीज बना रहा है तो जानेंगे इसकी क्या है खूबियां सो लेट अस इस्टार्ट इस ब्रीज का नम अंजी खाद ब्रीज है जो इंडिया का पहला केबल ब्रीज होगा ये ब्रीज जमू कस्मीर में माता वैशनो देवी के आधार सिवीर कटरा से रियाईसी के बीच अंजी ब्रीज बनाया जा रहा है चलिए मैप में भी देख लेते हैं ये है हमारा भारत और ये यहां जमू कस्मीर यहां ये है जमू और ये यहां है रियाईसी और ये चिनाब नदी चिनाब नदी पर ये यहां अंजी खड ब्रीज बना हुआ है और इस ब्रीज के पास है कटरा और इसके पास ये यहां वैशनो मंतिर है हमारे रेल मंत्री प्यूस गोयल ने पीट कर रेल ब्रीज का वीडियो सेयर किया है जिसमें बताया गया है कि कठीन भोगोलिक परिस्थितियों में बन रहा यह रेल ब्रीज इंजीनियरों के लिए किसी बड़ी चुनोती से कम नहीं है अंजी ब्रीज चिनाब दरिया पर बनाया जा रहा है इसके निर्माड कार में लगे कर्मचारियों और इंजीनियर्स की सुरक्षा का खास ध्यान रखा गया है इस ब्रीज को कॉंकर्ड रेलवे कॉर्पुरेशन लिमिटेड द्वारा विक्सित किया जा रहा है यह उद्धमपूर, स्रीनगर, बारामुला, रेल लिंक परियोजना का एक हिस्सा है रेलवे के मुताबिक देश का पहला केवल रेल ब्रीज 473 मीटर लंबा बनाया जा रहा है इस ब्रीज को 96 केवल के सपोर्ट से बनाया जा रहा है अंजी ब्रीज जहां बन रहा है उस जगह की भोगोलिक इस्तिती बहुत जटिल है यहां अत्यधिक टूटी और संयुक्त चटानों के बीच निर्माड कार किया जा रहा है केबल पर आधारित ब्रीज के लिए एक उचा पीलर बन रहा है जिसके दोनों और केबल बांधा जाएगा ब्रीज के कार में लगे कर्मचारियों के लिए लेटेश्ट मसीनरों की विवस्ता की गई है इसमें जम्प सटरिंग का भी इस्तिमाल किया गया है ब्रीज के निर्माड के लिए जो क्रेन इस्तिमाल की जा रही है वो 25 मिट्रिक टन का वजन उठाने में सक्चम है यह क्रेन नदी के तल से 331 मीटर की उचाई पर खड़ा है इस ब्रीज में जो 96 केबल लगेंगे वो केबल तेज हवाओं के भारी तूफान को समालने के लिए डिजाइन किये गए है यह ब्रीज जल्द ही बनकर तयार हो जाएगा जो भारत का पहला केबल ब्रीज होगा तो थैंक्स फर वाचिंग दिस वीडियो प्लीस लाइक सब्सक्राइब और कमेंट